Hello students, Vinay Sharma big B of physics channel में आपका स्वागत है। देखिए, आप सबको पता है कि राजस्थान में सेकेंड राउंड की काउंसलिंग ऑफलाइन होती है। ऑफलाइन का मतलब है कि आपको फिजिकली काउंसलिंग में जाना पड़ेगा। अब इसमें जो शेड्यूल आया, पहले आपको मैं जल्दी जल्दी डेट बता देता हूँ, फिर डिटेल पे आते हैं, ठीक है। पहले थोड़ा सा फास्ट में आपको सबसे पहली चीज़ है कि आपका फॉर्म एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 2 दिसंबर से, लास्ट डेट रहेगी 5 दिसंबर 4 बजे तक, ठीक है। और एप्लीकेशन फीस आप डिपॉजिट कर सकते हैं एट द वेबसाइट, ये आपका 5 तारीख तक, ठीक है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में लास्ट डेट रहेगी सबमिट करने की आपकी 5 तारीख, ठीक है। Deposit registration fee at the website, application for application seats आप डिपॉजिट कर सकते हैं, लास्ट डेट इसमें रहेगी आपकी, देखिए फीस डिपॉजिट स्टार्ट होगा 5 तारीख से, लास्ट डेट रहेगी 8 तारीख तक, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखें डेट्स का विशेष, कितनी फीस लगनी है वो विशेष रूप से आप समझ लें कि जनरल जो कैंडिडेट रहेंगे उनको 10,000 रुपये गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, और अगर वो प्राइवेट भी चाहते हैं तो 1 लाख रुपए। अगर आप S C S T O B C M B C हैं तो आपको 5000 गवर्नमेंट कॉलेज के लिए लगेगी, और अगर आप प्राइवेट चाहते हैं तो 1 लाख रुपए। प्राइवेट के लिए 1 लाख, दोनों के लिए बराबर है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसके अलावा ये है कि इसके बाद क्या होगा आपका कि सबसे पहले प्रोविजनल जो है मेरिट लिस्ट आएगी 8 तारीख को 5 बजे, 10 तारीख को वैकेंट सीट आएंगी। इसके बाद फिर से आपको वेबसाइट पर ध्यान देना है, क्योंकि फिर सीट अलॉटमेंट के लिए आपको जो है बोर्ड के सामने उपस्थित होना पड़ेगा गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जयपुर में, ठीक है। और इसका शेड्यूल अलग से वेबसाइट पे आएगा कि 11 से 17 तारीख तक को किस किस रैंक वाले को कब कब जाना है, इसका पूरा शेड्यूल वेबसाइट पे दोबारा आएगा, ठीक है। तो वो आपको वेबसाइट लगातार देखते रहना, हमारा चैनल लगातार देखते रहना, तो आपको ये सारी डिटेल मिलती जाएगी। इसके बाद रिपोर्टिंग और ज्वाइनिंग की डे-, डेट रहेगी 11 से लेके 21 तारीख तक। इसके बाद जो मेडिकल बोर्ड है कॉलेज का, उसमें 21 से 22 के बीच आपको उपस्थित होना है। तो ये सारी चीज़। इसके बाद जो सीट वैकेंट रहेंगी उसके लिए मॉप अप राउंड होगा, उसमें अलग से फ्रेश रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है, ये ध्यान रखें। अब डिटेल पे आ जाते हैं। पहली डिटेल पॉइंट इसमें ये है कि जो भी कैंडिडेट OFFLINE COUNSELLING में जाएंगे उसके लिए वेबसाइट पे एक एंट्री टिकट जनरेट होगा। वो एंट्री टिकट लेके आपको फिजिकली OFFLINE COUNSELLING में जाना है, फिजिकली उपस्थित होना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखें। तो जो भी कैंडिडेट उपस्थित नहीं हो पाते हैं किसी कारणवश, कोविड नाइन्टीन या और भी कोई भी इशू हो, तो उनको जो है अपने किसी रिलेटिव को भेज सकते हैं रिप्रेजेंटेटिव बना के। लेकिन उस रिप्रेजेंटेटिव के पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पूरे होने चाहिए, आपके द्वारा दिया गया अथॉरिटी लेटर होना चाहिए, और उसके पास एक फोटो आईडी होना चाहिए रिप्रेजेंटेटिव के पास अपनी खुद की, ये तभी वो वहां पे जा पाएगा।
दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ इन्होंने बताई है कि अगर किसी व्यक्ति ने ऑल इंडिया काउंसलिंग के राउंड टू में सीट मिली है और उसने रिपोर्ट कर दी है तो वो इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट अब नहीं कर सकता, ठीक है। अब अगली बात आती है फीस संबंधी। तो अगर आपने राउंड वन में फ़ीस डिपॉजिट की थी और राउंड वन में आपने फॉर्म वन पार्ट वन और पार्ट टू दोनों ठीक से भरा है और फीस डिपॉजिट की, तो आपको दोबारा फीस डिपॉजिट नहीं करना है। अगर आपने राउंड वन में फ़ीस डिपॉजिट नहीं की है तो आपको राउंड टू में फ़ीस डिपॉजिट करनी पड़ेगी। अच्छा, अगर आपने राउंड वन में फॉर्म का पार्ट वन भरा है तो पार्ट टू आप अभी भर सकते हैं, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। इसके अलावा अगर आपने पहले सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज के लिए अप्लाई किया था, अब आप प्राइवेट के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं, तो जो डिफरेंस ऑफ द फीस है अब आपको वो डिपॉजिट करना है। जैसे पहले आपने दस हज़ार रुपये जमा कर दिए थे तो अब नाइन्टी थाउजेंड और जमा करने। पहले आपने पाँच हज़ार जमा किए थे तो अब नाइन्टी फाइव। अगर आप प्राइवेट कॉलेज के लिए अब जाना चाहते हैं, और अगर आप प्राइवेट के लिए जाना नहीं चाहते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है आपको, आप जो है आगे प्राइवेट गवर्नमेंट के लिए जो फीस आपने डिपॉजिट की वही चलेगी। अब यहाँ पे ध्यान रहे हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट होंगे, आपके पूरे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट अब जो है गवर्नमेंट के पास सबमिट हो जाएंगे OFFLINE COUNSELLING में। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, आपके पास पूरे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल होने चाहिए। अगर कोई डॉक्यूमेंट में कमी है तो अभी बनवा लें। अब जो भी कैंडिडेट ने राउंड वन में जो है ज्वाइन कर लिया था, अगर वो अपनी सीट से संतुष्ट है तो राउंड टू में उसको फिजिकली प्रेजेंट होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब अगर कोई कैंडिडेट चाहता है कि राउंड वन में उसकी जो सीट है वो ज्यों की त्यों बनी रहे, तो आपको राउंड वन में जो कॉलेज मिला है वहाँ पे जाके आपको फीस डिपॉजिट कर देना है, बॉन्ड्स, बैंक गारंटी, सारी फॉर्मेलिटी पूरी कर देनी है आपको, तब आपकी सीट जो है वैकेंट बनी रहेगी। यहाँ पे रिज़ाइन करने का, रिज़ाइन करने का ये है कि आपको जो भी सीट मिली है आपको फर्स्ट राउंड में, अगर आप अपग्रेड में जाते हैं और वो अपग्रेड नहीं हो पाती है किसी कारणवश, तो वो सीट जो है आपको ये मानी जाएगी कि आपने उसको राउंड टू में ज्वाइन कर लिया है। मतलब राउंड टू में जो आपको सीट मिलेगी OFFLINE COUNSELLING में, उसको आप किसी तरीके से रिज़ाइन नहीं कर सकते, और अगर आप उसको ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपकी जो फीस है वो वापस आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये एक बात क्लियर इन्होंने कर दी है कि मेरिट के बेस पे ही एडमिशन होगा पूरा, और कोई इंडिविजुअल इन्फॉर्मेशन बच्चे को नहीं भेजी जाएगी, आपको लगातार खुद ही वेबसाइट पे बने रहना है। और रिजर्वेशन केवल राजस्थान के डोमिसाइल कैंडिडेट को ही मिलेगा। ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। और कोई कंफ्यूजन डाउट अगर आपको है तो आप कमेंट करें या हमारे मोबाइल नंबर पर जो है संपर्क करें। इसके साथ आपको ध्यान रखना, जब OFFLINE COUNSELLING में जाएं तो कोविड नाइन्टीन की जो गाइडलाइन है उसका ठीक से आपको फॉलो करना है। सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क लगाना, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा आप काउंसलिंग में एक चीज़ ध्यान रखें कि ये जो पूरा आपको जो ये दिया गया है नोटिफिकेशन गवर्नमेंट की तरफ से, इसको हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, तो आप पूरा इसको बाकायदा पढ़ें, एक एक लाइन इसकी पढ़ें, बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये OFFLINE COUNSELLING है। आपको कोई भी डाउट, कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हमें फ़ोन कर सकते हैं। अभी आपके पास टाइम है, जल्दबाजी में कोई भी काम नहीं करें, अच्छे से ध्यान से पढ़ें, ध्यान से समझें। पूरी चीज़ समझने के बाद आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो जो एक्सपर्ट हैं, हम लोग हैं, हम लोगों से बात करें और, अ, व्हाट्सअप कर दें हमें, व्हाट्सअप पे हम आपको रिप्लाई करेंगे। अगर फ़ोन पे बात नहीं हो पाती है तो दिक्कत नहीं है, आप अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन आप लिख दें कि आपको, अ, नोटिफिकेशन में ये वाला पैरा समझ में नहीं आ रहा। जैसे किसी बच्चे को मान लो नोटिफिकेशन में पैरा थ्री समझ में नहीं आ रहा, तो आप लिख दें कि जो नोटिफिकेशन इस डेट में आया है राजस्थान का, उसका पैरा थ्री समझ में नहीं आ रहा, तो हम लोग उस पर आपको डिटेल जो है जानकारी दे देंगे कि पैरा थ्री में क्या है, कैसा है, वो आपको पूरा डिटेल समझा देंगे। तो इस तरीके से। और दूसरा, आपको लगातार वेबसाइट और हमारे चैनल के संपर्क में रहना है, क्योंकि आपके फॉर्म भरने के बाद आपको किस डेट में जाना है वो बताया जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग फिर आपको अपना, अ, जाने के लिए जो है सुविधा करनी है, रिजर्वेशन या जो भी व्हीकल्स वगैरह जिससे आप जाएंगे, तो वो सारी चीज़ों पे आपको, अ, ध्यान रखना है। और एक चीज़ यहाँ सबसे महत्वपूर्ण है कि जिन लोगों को ऑल इंडिया के ROUND 2 में सीट अलॉट हुई और उन्होंने रिपोर्ट कर दिया, ध्यान रखें अगर आपने रिपोर्ट नहीं किया है तो आप इस काउंसलिंग में जा सकते हैं, लेकिन अगर आपने ऑल इंडिया ROUND 2 की सीट रिपोर्ट कर दी है तो फिर आप इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ये जो है हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के स्ट्रिक्ट डिसीजन है, फिर आप जो है अंडर the law जो है इनएलिजिबल हो जाएंगे और आपके ऊपर कोई बड़ी दिक्कत आ सकती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर आपको ROUND 2 में सीट मिली और आपने छोड़ दी तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपने रिपोर्ट कर दी है ROUND 2 ऑल इंडिया की सीट, फिर आप इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। चलिए, ओके, थैंक यू।